अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा, आप इसे कह सकते हैं मलाई वाला चिकन cheese sandwich या फिर क्रीमी चिकन cheese sandwich बिना मायोनीज डाले हुए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, मैंने तकरीबन 250 ग्राम चिकन बोनलेस को बॉईल कर लिया। बॉईल करने में कुछ नहीं, थोड़ा सा पानी डाला, चुटकी भर नमक और एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर बॉईल कर लिया। अच्छा बॉईल हो गया और चिकन गल गई तो पानी ड्राई आउट करने के बाद उसे ठंडा होने के बाद इस तरीके से श्रेड कर लिया। अब एक फ्राई पैन के अंदर थोड़ा सा तेल डालिए, ज़्यादा मत डालिएगा, और इसमें एक प्याज मीडियम साइज़ की बारीक यानी कि छुंदा काट कर डाल दीजिए। फास्ट आंच पर इसे बार बार चलाते हुए हल्की कच्ची पक्की कर लीजिए। जब कच्ची पक्की हो जाए प्याज तो इसमें ये जो श्रेड करी हुई चिकन है वो भी डाल दीजिए। चूल्हा मीडियम आंच करके उसे आधे एक मिनट तक बार बार चलाते हुए प्याज के साथ भी फ्राई कीजिए प्याज को। जब आधा एक मिनट हो जाए तो अब इसमें नमक तो हमने डाला था जब चिकन बॉईल किया था, तो आपने डालना है तो हल्का चुटकी भर डाल दीजिए, बट मैं नहीं डाल रही हूँ। वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर और वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच मैंने चिली फ्लेक्स डाल दिए। ये दोनों का मिज़ान आप बढ़ा भी सकते हो। इसे बार बार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब अच्छे से मिक्स हो जाए चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसे हल्का ठंडा होने साइड पर रख दीजिए। अब हम यहाँ आगे मलाई बना लेते हैं, यानी कि आगे की प्रिपरेशन कर लेते हैं। अब आप चाहें तो वही फ्राई पैन इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर मेरी तरह दूसरा फ्राई पैन लीजिए। तीन टेबलस्पून मक्खन यानी कि बटर डाल दीजिए और दो टेबलस्पून मैदा डालकर इसे बार बार चलाते हुए आप चाहें तो फास्ट आंच पर रख सकते हैं या या फिर मेरी तरह मीडियम आंच पर रखकर इसे बार बार चलाते हुए भून लीजिए। हमें तब तक भूनना है जब तक मैदे की कच्चेपन नहीं चला जाता। तीन चार मिनट लगेगी। जब अच्छा भून जाए और कच्चापन चला जाए मैदे का, तो यहाँ पर मैंने साइड पर एक कप दूध रखा है और इसे थोड़ा थोड़ा डालिए और बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए। अब आप चाहें तो मीडियम से थोड़ा सा स्लो पर आंच कर सकते हैं और इसे इस तरीके से बार बार मिक्स कीजिए सो दैट गुठलियाँ ना पड़े और एक साथ दूध मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके दूध डालिएगा। अब जब आप दूध डाल दें पूरी तरीके से तो ये कंसिस्टेंसी आपने कितनी रखनी वो आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, डिसाइड कर सकते हैं। मैं थोड़ी सी ज़्यादा कंसिस्टेंसी रख रही हूँ तो मैं जल्दी बंद नहीं कर रही हूँ, मैं थोड़ा सा थिक कर रही हूँ। बट आप चाहें कि जैसे यहाँ अभी आपका गुठलियाँ सारी मिक्स हो गए, आप देख सकते हैं, और थोड़ा सा मैं यहाँ नमक चुटकी भर डाल देती हूँ और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल देती हूँ और बहुत अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। हल्का हल्का उबाल आने लगे तो आप चाहें तो उस समय चूल्हा बंद कर सकते हैं, बट मैं यहाँ इस समय चूल्हा नहीं बंद करके इसे थोड़ा सा मैं और पका रही हूँ, थोड़ा थिक कर रही हूँ। हाँ।
चलिए अच्छी थोड़ी सी थिक हो गई, आप देख सकते हो, तो मैंने कर दिया चूल्हा बंद और तीन चार मिनट के लिए उसे ठंडा होने दीजिए। एकदम भी कम्प्लीटली ठंडा नहीं होना है, थोड़ा सा ही हल्का ठंडा हो जाए तो यहाँ पर मैं वन फोर्थ कप ये डाल देती हूँ चीज़। अच्छा, अब आप चाहें तो ग्रेट करके डाल सकते हैं, मैं नॉर्मल पिज़्ज़ा चीज़ डाल रही हूँ। मैं बहुत ज़्यादा अच्छे से बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं कर रही हूँ। अगर आप खुरच के डाल रहे हैं तो बस एक बार मिक्स कर लीजिए और एज इट इज़ रहने दीजिए। अब मैं हल्की सी, मेरी बड़े बड़े पीसेस थे ना, तो मैं थोड़ा अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और थोड़ी थोड़ी रहने देती हूँ, क्योंकि हमारा मकसद ठंडे में डालने का इसके लिए था, थोड़ी देर बाद डालने का इसके लिए था, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करनी थी हमें चीज़। और आप चाहें तो मोज़रेला चीज़ ले सकते हैं, जिसको तार जैसी अच्छी लगती है चीज़, तो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने एक बाउल में निकाल लिया इसे। अब ये मलाई वाली जो हमने अभी बेस बनाई थी वो ग्रेवी को, और अब ये जो चिकन है ये भी डाल दीजिए, बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए इन्हें। अब डाल दीजिए तकरीबन वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, आधा छोटा चाय का चम्मच ऑरेगानो या फिर मिक्स्ड हर्ब। मैं मिक्स्ड हर्ब डाल रही हूँ, बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अच्छा, आप चाहें तो इसे पिछली रात भी बनाकर रख सकते हैं। पिछली रात अगर बनाकर रख रहे हैं तो आप ये चिली फ्लेक्स और हर्ब्स है ना, उस समय मत डालिएगा। नेक्स्ट डे जब आप प्रिपेयर करें sandwich, उसी समय ताज़ा ताज़ा डालकर मिक्स करने के बाद फिर sandwich बना लीजिएगा। मैंने एक दो बार बनाया है तो बनाकर पिछली रात रख दिया, नेक्स्ट डे बनाया था तो मैंने क्या किया था पता है, मिक्सचर बना लिया, फिर मैंने उसे थोड़ा सा गर्म कर लिया था, उसके बाद ये जो चिली फ्लेक्स और ये डाले, मिक्स कर लिया और फिर मैंने उन्हें सैंडविचेस के अंदर डाला था। अगर आप पिछली रात बना रहे हैं तो आप मिक्सचर थोड़ा लूज भी बना सकते हैं। मैं यहाँ थोड़ा सा चुटकी भर काली मिर्च डाल रही हूँ और चुटकी भर नमक डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना तो कोई बात नहीं, एडजस्ट कर लीजिए दोनों चीज़ें, बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब यहाँ पर मैंने लिए हैं दो ब्रेड और दो ब्रेड के ऊपर मैं इस तरीके से स्प्रेड आउट कर देती हूँ चिकन को, चारों ओर बहुत अच्छे से स्प्रेड आउट कीजिएगा। और आप देख सकते हैं कि मेरी जो ये क्रीमी जो हमने बेस बनाया था वो थोड़ा सा गाढ़े पे मैंने रखा है, बट आप चाहें तो थोड़ा सा पतला रख सकते हैं, पर मैंने थोड़ा सा गाढ़े पे रखा है ये। अब ये बहुत अच्छे से आप स्प्रेड आउट कर लीजिए, बहुत अच्छे से लगाइएगा, <laughs> कंजूसी मत कीजिएगा, बहुत अच्छे से चारों ओर स्प्रेड आउट कर दीजिए। उसके बाद आप चाहें तो खुरच दें चीज़ मोज़रेला ऊपर से, या फिर मिक्स चीज़ जो आती है पिज़्ज़ा चीज़ वो खुरच दें, बट मैं यहाँ पर रख रही हूँ स्लाइस करी हुई चीज़, तो मैं एक रख नहीं रही हूँ, दो रख रही हूँ, आप चाहें तो एक भी रख सकते हैं। अब जब दो मैंने रख दी दोनों ब्रेड्स के ऊपर, तो वो जो दूसरा ब्रेड जिससे मैं कवर करने वाली हूँ उसके ऊपर भी थोड़ा सा मैं ये लगा देती हूँ मिक्सचर, सो दैट ये उसके ऊपर चिटक जाए ना। नहीं तो क्या होता है ना मालूम है, ये ब्रेड अलग चला जाता है और वो चीज़ वाला अलग चला जाता है और दो अलग सेपरेट हो जाते हैं। इससे क्या होगा, ये स्टिक हो जाएगा। अब एक वही फ्राई पैन लिया मैंने, आप देख सकते हैं मैंने धोया भी नहीं, हल्का सा मैं मक्खन लगा रही हूँ, बटर, उसको थोड़ा मेल्ट हो जाने दीजिए। जब मेल्ट हो जाए तो चूल्हे को मैंने स्लो से मीडियम आंच पर रखा है, अच्छा गर्म होने के बाद, और ये जो चीज़ वाला साइड है मैंने नीचे डाल दिया है।
और इसे ग्रिल होए तक पकने दीजिए। और ऊपर भी मैंने मक्खन लगा दिया है, आप देख सकते हैं। स्लो से मीडियम पर रखिएगा। अब अच्छा देख सकते हैं आप पीछे का ग्रिल हो चुका है तो मैंने पलट दिया है और पीछे का साथ भी अच्छा एक दो मिनट पक जाए तो इन्हें अच्छा क्रिस्पी हो जाए, क्रंची हो जाए तो निकाल लीजिए और इसी तरीके से दूसरे सारे ग्रिल कर लीजिए मक्खन बटर यानी कि मक्खन लगा लगा कर। जब अच्छे ग्रिल हो जाए तो इस तरीके से त्रिकोण शेप दे दीजिए, मतलब बीच में से काट लीजिए और ये बन गया हमारा बढ़िया सा मलाई कहिए या क्रीमी वाला sandwich, बढ़िया सा सर्व करने के लिए रेडी है। कितना चीज़ी भी है और मलाईदार भी आप देख सकते हैं। अच्छा, इसको आप चाहें तो टमाटर सॉस यानी केचप या फिर किसी भी चटनी या फिर किसी सॉस के साथ सर्व कीजिएगा। वैसे मैंने किसी भी चीज़ के साथ सर्व नहीं किया था, टमाटर सॉस रखा था लेकिन किसी ने खाया नहीं क्योंकि एज इट इज़ इतना अच्छा लग रहा था और बहुत ही डिलिशियस भी लग रहा था। मलाई वाला एक फ्लेवर आ रहा था, चीज़ी फ्लेवर आ रहा था, बहुत ही मज़ा आया खा के। आप भी बनाइएगा, आपको भी बड़ा मज़ा आएगा। इसी तरीके से मैंने डिफरेंट स्टाइल्स की चीज़ या फिर कहिए चिकन की रेसिपी यानी कि टोस्टेड sandwich या नॉर्मल sandwich chicken रिलेटेड बनाए हैं। आप लोगों के लिए लिंक सारे डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है इस वीडियो पे, है ना? तो जल्दी जल्दी लाइक कर दीजिए इस वीडियो को। उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। और अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। और फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।